देवान्स रखवंशी बुपाल से हैं पड़ाई कर लेकिन की प्रॉब्लम की वज़े से कॉलेज ड्रॉप आउट करना पड़ा तो कब प्रॉबलम पता चला है 2010 में पता चला था 2011 में ऐसा बारा साल भी तिया लगों कहा ट्रेट्मेंट कराया आपने पहले ईम्स गए ते दे आपको नहीं नहीं कर बाया नहीं वहां पर वैसा था कि उन्होंने ट्रांस्प्रांट का बोला था अच्छा तो लेकिन अमनों को कराना नहीं था तो इसलिए हम लोगों ने कराया फिर आयर्वेदिक के तरफ पतन दिली उपीट गए अधिक है उसके बाद उसके बाद वहां पर ट्रीटमेंट चला वहां पर एकडम कंट्रोल में रहा लेकिन अभी कुछ दस महीने से बारा महीने से एक साल से बहुत क्रेटनाइन आ उपर हो गया 11 पर आ गया तो फिर इदर का पता चला यूट्यूब के माधियम से तो तीन महीने से दवायां खा र रहो तो फिर यहां पर आये साथ दिन में क्या फर्क पता चला यहां तो उन लोगों ने रूटीन ही नहीं पताया है और बाकी अब की यह समझ में आ रहा है मेरे को पाइदा तो ऐसा है कि तो अच्छी है बट ऐसा होता है कई बार फीलिंग जो अच्छी आती लेकिन रिपो अच्छ उपर यह खा रहे घर पर रोटी चल रहा दा तो यह मना करते हैं आपको ज़्याट्स वाला चीज अच्छ लग रहा है यह अच्छा है बस जो खिच्डि आती हूँ अच्छी लगती है घर में बनाएंगे तो अच्छी लगीगा थोड़ा सा ठेस्टी बना सकते हैं ल झाल झाल, झाल, झाल